तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तस्वीरों में राजघाट पर पुष्पांजलि अर्पित करने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुँचे हैं। दिल्ली से सीधा तस्वीरें टेलीविजन स्क्रीन पर। और देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज Mahatma Gandhi jayanti के मौके पर एक्स पर पोस्ट कर भी बापू को नमन किया है। देश के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी, जिन्हें बापू कहकर भी पुकारा जाता रहा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी विभिन्न कार्यक्रमों के माध्यम से और विभिन्न कार्यक्रमों में भी बापू को याद करते हुए उनके जीवन से प्रेरणा लेने की बात करते आए हैं। और इसी वजह से बापू के जीवन के सिद्धांतों की बात भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करते आए हैं। अब तस्वीरें टेलीविजन स्क्रीन पर आपकी आ चुकी हैं जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राजघाट पहुँचे हैं। इसके बाद बापू को नमन करेंगे, पुष्पांजलि अर्पित करेंगे। एक तरफ एक्स पर पोस्ट कर महात्मा गांधी की जयंती के मौके पर बापू को नमन किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, तो दूसरी तरफ राजघाट पहुँचे हैं, चूंकि आज 155वीं जयंती महात्मा गांधी की। देखिए, उनका जन्म हुआ था 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर गुजरात के पोरबंदर में महात्मा गांधी का जन्म हुआ था। और जो उनका जीवन रहा है, बचपन से लेकर के पढ़ाई का कार्यकाल हो या फिर दक्षिण अफ्रीका की यात्रा हो, सत्याग्रह की बात हो, स्वदेशी अपनाने की बात हो या फिर सत्य और अहिंसा के सिद्धांतों की बात हो, बापू का पूरा जीवन बचपन से लेकर के देश को समर्पित बापू का जीवन का हर एक क्षण कुछ ना कुछ सिखाता है, प्रेरणा देता है। और इसी वजह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी पहुँचे हैं बापू को नमन करने के लिए। ये तस्वीर आई है जब राजघाट पहुँचे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। आपको टेलीविजन स्क्रीन पर तस्वीरें लगातार दिखाई, क्योंकि राजनेताओं के पहुँचने का सिलसिला राजघाट पर जारी है। और ये देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पुष्पांजलि अर्पित की है, बापू को याद किया है, बापू को नमन कर रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। नमन करते हुए बापू को राजघाट पर पुष्पांजलि कार्यक्रम में पहुँचे प्रधानमंत्री और बापू को नमन किया है। लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने भी पुष्पांजलि अर्पित की, बापू को नमन किया गया आज। और क्योंकि आज उनका जन्म दिवस, उनकी जयंती, देश भर में एक तरफ विभिन्न कार्यक्रम आयोजित हो रहे हैं तो दूसरी तरफ बापू को याद किया जा रहा है। रामधुनी हो रही है, भक्ति गान हो रहा है और देश के प्रधानमंत्री इस तरफ आपको तस्वीरों में दिखाई दे रहे हैं जो कि राजघाट पहुँचे और श्रद्धांजलि अर्पित की गई, पुष्पांजलि अर्पित की गई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ओर से बापू को याद किया गया, बापू को जो उनके सत्य और अहिंसा के सिद्धांतों की बात कही जाती रही।
आज Gandhi jayanti का मौका और राजघाट पर पुष्पांजलि कार्यक्रम। दिल्ली से तस्वीरें टेलीविजन स्क्रीन पर आपकी। और देखिए, बापू के जीवन की बात सदैव करते आए हैं और इसी वजह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी पहुंचे। जानकारी आपको दे रहे हैं कि गांधी जी का जन्म जब हुआ था 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को गुजरात के पोरबंदर में, वहीं लंदन में वकालत की पढ़ाई उन्होंने की और अब साउथ अफ्रीका से बताया जाता है कि अपना करियर शुरू किया था। फिर अब उन्होंने अन्याय के खिलाफ, नस्ली अन्याय जो होता है उसके खिलाफ भी आवाज उठाई थी और इसी को लेकर के उन्होंने एक आंदोलन भी चलाया था। अलग जगाने का प्रयास किया गया था और अन्याय के प्रति आवाज उठाने की बात महात्मा गांधी ने सदैव की। लेकिन उस आवाज को उठाने के लिए भी उन्होंने एक रास्ता दिखाया, एक मार्ग बताया और वो रास्ता था सत्य का, वो रास्ता था अहिंसा का। सत्य के मार्ग को अपनाते हुए और हिंसा पर न जाते हुए, अहिंसा पर रहते हुए किस तरह से अपने विचारों, सिद्धांतों को हर एक व्यक्ति तक पहुंचाया जा सकता है, किस तरह से एक आंदोलन छेड़ा जा सकता है उस अन्याय के खिलाफ, लेकिन अहिंसा के रास्ते, वो सिखाया देश के राष्ट्रपिता ने, वो सिखाया बापू ने, वो सिखाया महात्मा गांधी ने और इसी वजह से उन्हें याद किया जाता रहा। उनकी जयंती के मौके पर भी उन्हें पुष्पांजलि अर्पित की जाती रही और बापू के जीवन से सीखने की बात सदैव की जाती रही। तस्वीरें राजघाट से जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे और नमन किया बापू को, पुष्पांजलि अर्पित की गई और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कई मौकों पर बापू को याद भी कर चुके हैं। जब भी जीवन का कुछ महत्वपूर्ण पल होता है, याद होगा आपको जब तीसरी बार भी उन्होंने शपथ ली थी प्रधानमंत्री पद की, तब भी राजघाट पहुंचकर बापू को नमन किया था। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जीवन का कोई खास मौका हो, चाहे प्रधानमंत्री मोदी का जन्मदिन हो या फिर उनके जीवन का कोई ऐसा क्षण जो कि बेहद अहम है, उससे पहले भी बापू को नमन करने पहुंचते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। और जब आज मौका जयंती का है तो आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर चार तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। चार तस्वीरों में आप देख सकते हैं, पहली तस्वीर जब देश के प्रधानमंत्री पहुंचे राजघाट, बापू को नमन किया। दूसरी तस्वीर लोकसभा स्पीकर ओम बिरला पहुंचे राजघाट और पुष्पांजलि अर्पित की गई। तीसरी तस्वीर राहुल गांधी की, नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी पहुंचे राजघाट, उनके साथ केसी वेणुगोपाल भी दिखाई दिए और उन्होंने बापू को नमन किया। चौथी तस्वीर दिल्ली की सीएम आतिशी पहुंची राजघाट और बापू को पुष्पांजलि अर्पित की, बापू को नमन किया। अब देखिए चार तस्वीरों के माध्यम से स्पष्ट है कि चाहे कोई संवैधानिक पद पर बैठा व्यक्ति हो या फिर किसी राजनीतिक जगत का या देश का प्रधानमंत्री, हर किसी ने महात्मा गांधी के सिद्धांतों को, विचारों को जीवन में अपनाने की बात कही है। क्रम लोकसभा स्पीकर ओम बिरला पहुँचे हैं और बापू को अर्पित की है पुष्पांजलि। तस्वीरें राजघाट से। राहुल गांधी ने एक तरफ बापू को नमन किया, दिल्ली सीएम आतिशी ने भी नमन किया, तो वहीं लोकसभा स्पीकर ओम बिरला पहुँचे हैं राजघाट और बापू को नमन कर रहे हैं। देखिए, पुष्पांजलि अर्पित करने के लिए आगे बढ़े हैं लोकसभा स्पीकर ओम बिरला और पुष्पांजलि अर्पित की जा रही है। देखिए, देश के राष्ट्रपिता कहें, बापू कहें या महात्मा गांधी कहें, आज उनकी 155वीं जयंती और इसी वजह से बापू को नमन किया जा रहा है और बापू से सदैव ही प्रेरणा ली जाती रही है, क्योंकि बापू ने जीवन पर्यंत सत्य का और अहिंसा का मार्ग अपनाने पर जोर दिया। स्वतंत्रता आंदोलन में बापू के योगदान को भुलाया नहीं जा सकता। सदैव सत्य की और अहिंसा की बात किया करते थे बापू और आज जब उनकी जयंती है तो ऐसे में लोकसभा स्पीकर ओम बिरला भी पहुँचे राजघाट और बापू को नमन किया। पुष्पांजलि उनके द्वारा अर्पित की गई। दिल्ली से सीधा तस्वीरें। लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने बापू को नमन किया है और पुष्पांजलि अर्पित की गई है। महात्मा गांधी की जयंती के मौके पर आज एक तरफ देश भर में विभिन्न आयोजन हो रहे हैं, बापू को याद किया जा रहा है, तो वहीं बापू के जीवन के अनमोल विचार रहे हैं और उनके जब बात जन्मदिन की हो, जन्म दिवस की हो, तो उनकी उपलब्धियों को उजागर करने, साथ ही उनके आदर्शों को बनाए रखने का संकल्प लिया जाता है। इसी वजह से बापू को याद किया जाता है, नमन किया जाता है, एक प्रेरणा स्रोत के रूप में बापू को याद किया जाता है। शांति और अहिंसा के सिद्धांत से बच्चों का और हर एक व्यक्ति का परिचय कराने की बापू की कोशिश है और बच्चों को बापू के जीवन से यूँ तो कई गुण सिखाए जा सकते हैं, लेकिन बापू के उन अनमोल विचारों को भी नहीं भुलाया जा सकता, क्योंकि कहते आए थे कि जो व्यक्ति का डर होता है वो शरीर का रोग नहीं होता, बल्कि वो आत्मा को मारता है। इसकी महत्वता बापू ने बताई थी और बापू को याद किया जाता है सत्य और अहिंसा के लिए भी। और ये प्रेरणा भी ली जाती है कि अगर सत्य और अहिंसा का मार्ग अपनाकर कुछ ठान लिया जाए तो फिर हासिल भी उसे किया जा सकता है।
तस्वीरें टेलीविजन स्क्रीन पर आपकी, जब लोकसभा स्पीकर ओम बिरला पहुंचे और बापू को नमन कर उन्हें पुष्पांजलि अर्पित की। देखिए, इतना ही नहीं, दो तस्वीरें आई हैं ओम बिरला के राजघाट पहुंचने को लेकर के। एक तरफ ओम बिरला पहुंचे राजघाट और दूसरी तस्वीरें जब बापू को नमन किया गया, पुष्पांजलि अर्पित की गई। देखिए, बापू सदैव ही दूसरों की सहायता करने की बात कहा करते थे, जीवन का उद्देश्य भी इसे बताया करते थे। और इसके अलावा उन्होंने कहा कि पहले लोग आपको देखेंगे, अनदेखा करेंगे, फिर हंसेंगे, आपसे लड़ेंगे, लेकिन अब आप जीत जाएंगे। ये कुछ अनमोल विचार और वचन उनके जीवन के रहे जिस पर सदैव वो चले। और ये भी कहा, स्वतंत्रता आंदोलन में जिस तरह से बापू का योगदान था, चाहे बात अब सत्याग्रह की हो या फिर अंग्रेजों भारत छोड़ो का नारा जब बापू ने दिया और स्वदेशी वस्तुओं को अपनाने की बात बापू ने कही, और उनके जीवन का वो हर एक दौर, चाहे दक्षिण अफ्रीका की यात्रा हो या फिर लंदन में वकालत की पढ़ाई की बात हो, बापू का जीवन सदैव ही कुछ ना कुछ सिखाता रहा। और उन्होंने स्वतंत्रता का मतलब भी बताया। देखिए, उन्होंने कहा कि स्वतंत्रता एक जन्म की भांति है, हम पूर्णतः स्वतंत्र नहीं हो जाते तब तक हम परतंत्र ही रहेंगे, और जब तक जीवन में स्वतंत्रता ना हो, गलती करने की स्वतंत्रता ना हो, तब तक इसका कोई अर्थ भी नहीं।